नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको खेल महाकुंभ से संबंधित कुछ जानकारियाँ और देना चाहते हैं। आप लोगों के कमेंट्स बॉक्स में तमाम तरह की क्वेरीज आ रही हैं, उनको देखते हुए हम आपको बताना चाहेंगे कि ये उत्तराखंड के सभी जनपदों के समस्त ब्लॉक में व न्याय पंचायत में ये खेल आयोजित होंगे। जो जिस जनपद में रहता है और उस जनपद के जिस ब्लॉक से जिस न्याय पंचायत में वो रहता है, उस न्याय पंचायत में भी ये खेल अंडर फोर्टीन वर्ग के होंगे और उसके अतिरिक्त अंडर सेवेंटीन और अंडर ट्वेंटी वन के खेल जो हैं आपके विकासखंड स्तर पर आयोजित होंगे। और इसके बारे में जो और अधिक जानकारी के लिए आप अपने न्याय पंचायत में, खंड विकास कार्यालय में, अपने खंड शिक्षा अधिकारी कार्यालय में और यदि कुछ ऐसा उपलब्ध नहीं है तो किसी भी राजकीय इंटर कॉलेज में जाकर आप तिथि संबंधी या स्थान संबंधी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कि ये खेल कब और कहाँ पर आयोजित होंगे। और वर्गवार ये खेल अंडर फोर्टीन में न्याय पंचायत से ही शुरू होंगे और अंडर सेवेंटीन और अंडर ट्वेंटी वन के जो खेल होंगे वो ब्लॉक स्तर से प्रारंभ होंगे। और किस किस वर्ग में क्या क्या खेल होंगे या कौन से खेल बालक के लिए हैं या बालिका के लिए हैं या दोनों के लिए हैं, ये सब जानकारी प्रत्येक रजिस्ट्रेशन फॉर्म में भी उपलब्ध है। उसको आप जब रजिस्ट्रेशन फॉर्म को भरने के लिए देखेंगे तो उसमें समस्त जानकारी युवा कल्याण विभाग द्वारा फॉर्म में सबमिट की हुई है कि आप उसके, उसको देखकर अपने सारे खेलों की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। और साथ ही टीम विधा में आप अधिकतम दो विधा में आप प्रतिभाग कर सकते हैं, साथ ही एथलेटिक्स की तीन विधा में आप प्रतिभाग कर सकते हैं। और साथियों, कुछ खेल ऐसे हैं जो सीधे जनपद स्तर पर आहूत होने हैं, जिनमें मैं आपको बताऊंगा कि judo, boxing, table tennis, taekwondo, ये खेल जो है सीधे जनपद स्तर पर खेले जाएंगे और उसके बाद जो सेलेक्ट होंगे बच्चे वही जो है राज्य स्तर पर प्रतिभाग करेंगे और ये बालक बालिका दोनों वर्गों में ये दोनों खेल आयोजित होंगे। और इसके अतिरिक्त भी और तरह की जो भी क्वेरीज आपकी होंगी हम आपको अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से बताते रहेंगे। और आपको भी किसी तरह की कोई प्रॉब्लम होती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर हमसे बता सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि आपकी शंका का हम समाधान करेंगे। धन्यवाद। और आपसे विनम्र अनुरोध है, कृपया आप हमारे YouTube channel sports factory boxing को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही घर के तमाम मोबाइल से भी आप उसको सब्सक्राइब करें तथा उसको अन्य सभी लोगों से भी अपने रिश्तेदारों में, अपने संबंधियों में उसको शेयर करें और सब्सक्राइब करवाएं। धन्यवाद।